दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। आप लोग देख रहे हैं साइंस की स्पेशल सीरीज 74। अब तक 73 सीरीज कंप्लीट हो चुकी हैं और यह इंपॉर्टेंट है railway group D, NTPC mains के लिए, PGT, TGT, supertet, TET, even जितने एग्जाम्स जिसमें साइंस आती है, ये सभी के लिए दोस्तों इम्पोर्टेंट है। आइए एक क्वेश्चन रिवाइज करते हैं पिछली सीरीज का और स्टार्ट करते हैं अपनी सीरीज। देखिए 375, निम्नांकित में से कौन सा गुणधर्म ठोस, द्रव एवं गैस के लिए भिन्न है? ऑप्शन क्या है? ए बी सी डी चार ऑप्शन। ए में अणुओं की गति, बी में पदार्थ के कण का आकार, सी में पदार्थ का द्रव्यमान, डी में ऊर्जा विनिमय। तो इसका जो है वह करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर, अणुओं की गति। निम्नांकित में से कौन सा गुणधर्म ठोस, द्रव और गैस के लिए भिन्न है? वह है अणुओं की गति, अर्थात सॉलिड की जो अणुओं की गति होती है वह अलग होती है, द्रव की अलग होती है, गैस की अलग होती है। तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। आइए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं 74 सीरीज। क्वेश्चन है 376, सूर्य से ऊर्जा उत्सर्जित होती है। ए नंबर नाभिकीय संलयन से, बी नंबर नाभिकीय विखंडन से, सी नंबर रासायनिक अपक्रिया से, डी नंबर कोयला जलने से। किससे उत्पन्न होती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा नाभिकीय संलयन से। क्या ए नंबर हो जाएगा, नाभिकीय संलयन से सूर्य से ऊर्जा उत्सर्जित होती है। जब दो हल्के नाभिक आपस में जुड़कर एक भारी नाभिक बनाता है तो इस अपक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है, जो कि नाभिकीय संलयन कहलाता है। क्या कहलाता है? नाभिकीय संलयन कहलाता है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर मैंने बताया वह ए नंबर बताया है। आगे इसमें सुनिए ध्यान से, सूर्य में हाइड्रोजन के नाभिक आपस में जुड़कर हीलियम के नाभिक में परिवर्तित होते हैं तथा बड़े पैमाने पर ऊर्जा मुक्त करते हैं। सूर्य में नाभिकीय ईंधन के रूप में हाइड्रोजन होता है। बड़े नाभिक टूटकर जब दो हल्के नाभिक में परिवर्तित होते हैं, जिसके फलस्वरूप बड़े पैमाने पर ऊर्जा मुक्त होती है, ऐसी क्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। नाभिकीय विखंडन की क्रिया मंद गति वाले न्यूट्रॉन से कराई जाती है। तो 376 का जो आंसर आप लोग देख पा रहे होंगे वह आंसर है ए नंबर, नाभिकीय संलयन। क्वेश्चन देखिए 377, जब कोई वस्तु धनावेशित होती तो वह क्या होती है? तो ए नंबर देखिए, इलेक्ट्रॉन का परित्याग करती है, बी नंबर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती है, सी नंबर प्रोटॉन का परित्याग करती है, डी नंबर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यह ए नंबर करती है, इलेक्ट्रॉन का परित्याग करती है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वह ए नंबर करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन देखिए तीन सौ अठहत्तर, परमाणविक संख्या जेड एवं द्रव्यमान संख्या ए के एक परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए में जेड, बी में ए माइनस जेड, सी में ए और डी में A minus Z upon two. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्यारे दोस्तों वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जेड। परमाणुक संख्या जेड एवं द्रव्यमान संख्या ए के एक परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होगी वह जेड ही होगी। आगे देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर देखेंगे थ्री सेवन नाइन, नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल अर्थात जिसका फार्मूला डी टू ओ होता है का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? ए नंबर मंदक, बी नंबर शीतलक, सी नंबर परिरक्षक या डी नंबर नियंत्रक। किसके रूप में इसका उपयोग किया जाता है? तो आप लोगों को हम तीस सेकंड का टाइम देते हैं और आप बताइए। चलिए हम बताते हैं आपको। नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग मंदक के रूप में होता है। मंदक को इंग्लिश में मॉडरेटर कहते हैं। ग्रेफाइट का उपयोग भी मंदक के रूप में होता है। न्यूट्रॉन को अवशोषित करने वाला क्षण नियंत्रक क्षण कहलाता है। यह बोरान तथा कैडमियम का बना होता है। किसका बना होता है? बोरान तथा कैडमियम का बना होता है। थ्री सेवन नाइन का जो करेक्ट आंसर है वह ए नंबर हो जाएगा। क्वेश्चन देखेंगे तीन सौ अस्सी, हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन लेकर हीलियम का विन्यास प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है, इस प्रवृत्ति की समानता रखता है। ए नंबर देखिए क्षार धातुओं से, बी नंबर अक्रिय गैसों से, सी नंबर क्षारीय मृदा धातुओं से और हैलोजन से। तो इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वह मेरे प्यारे दोस्तों आ जाएगा डी नंबर। हैलोजन में एक इलेक्ट्रॉन लेकर हीलियम का विन्यास प्राप्त करने की जो प्रवृत्ति होती है इस प्रवृत्ति की समानता रखता है हैलोजन। क्या हैलोजनों से होती है। तो ये रहा इसका आंसर। आइए दोस्तों अब क्वेश्चन देखते हैं तीन सौ इक्यासी, परमाणु में नाभिक होते हैं। ऑप्शन ए देखिए, बी देखिए, सी देखिए, डी देखिए, बताइए कौन सा ऑप्शन होगा इसका। मेरे प्यारे दोस्तों जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा क्या? वह हो जाएगा डी नंबर। डी नंबर जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए तीन सौ बयासी, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? Option A Hyderabad, B Bangalore, C Trombay, D number Thiruvananthapuram. कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है तिरुवनंतपुरम। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष जो केंद्र है वह केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थित है। अब इसरो समझें, इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय बेंगलोर में है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसको बार्क भी बोलते बी ए आर सी, की स्थापना 1955 ट्राम्बे मुंबई में हुई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरासी, एल्केन का सूत्र क्या है? A number C A H two N, B number C N H two N. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर ही दोस्तों हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए तीन सौ चौरासी, ऐसे दो तत्वों जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, जिनका द्रव्यमान संख्या समान हो, उसको क्या कहते हैं? ए नंबर देखिए समवायवी कहते हैं, बी नंबर समन्यूट्रॉनिक कहते हैं, सी नंबर समस्थानिक कहते हैं, या डी नंबर समभारिक कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ऐसे दो तत्वों जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न है लेकिन जिनकी द्रव्यमान संख्या समान हो समभारिक कहलाते हैं। ऐसे तत्व जिनका परमाणु संख्या समान किंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो समस्थानिक कहलाते हैं। वैसे यौगिक जिनका अर्धसूत्र समान किंतु संरचना सूत्र एवं गुण सूत्र भिन्न भिन्न हो, हो समावयवी कहलाते हैं और ऐसी घटना को समावयवता कहते हैं। तो इसका जो है वह करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा डी नंबर, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन सौ पचासी, निम्न में से कौन सी धातु आतिशबाजी में चमकीला श्वेत उत्पन्न करने में प्रयुक्त करती है, अर्थात उपयोग होती है श्वेत प्रकाश उत्पन्न करने में। ऑप्शन ए चांदी, B aluminium, C magnesium, D जो आपका दिया गया है वह सैंडियम दिया गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। मैग्नीशियम धातु आतिशबाजी में चमकीला श्वेत प्रकाश उत्पन्न करने में प्रयुक्त होती है। ये रहा मैग्नीशियम। क्वेश्चन नंबर तीन सौ छियासी देखिए, thirty S I fourteen, thirty one P fifteen, thirty two S sixteen, ये क्या है? ए नंबर आइसोटोन्स हैं, बी नंबर आइसोबार्स हैं, सी नंबर जो है आइसोटोप्स हैं। अर्थात और डी क्या दिया गया? डी दिया गया दर्पण नाभिक। तो ये क्या है? ये आइसोटोन्स है। आइसोटोन्स क्या होते हैं ये चीज़ आप समझे। ऐसे तत्व जिनके परमाणु संख्या एवं द्रव्यमान संख्या दोनों भिन्न भिन्न होते हैं लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है, समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। ये रहा आइसोटोन्स।
क्वेश्चन देखिए तीन सौ सत्तासी, किसी तत्व का परमाणु भार थर्टी फाइव है तथा अठारह इलेक्ट्रॉन है, कितने हैं? अठारह इलेक्ट्रॉन हैं, तो उस तत्व में प्रोटॉनों की संख्या कितनी होगी? ऑप्शन ए सत्रह, बी अठारह, सी बीस, डी पंद्रह। तो इसका जो आंसर हो जाएगा अठारह। किसी तत्व का परमाणु भार पैंतीस है तथा अठारह उसमें इलेक्ट्रॉन है, तो उस तत्व में प्रोटॉनों की संख्या अठारह ही होगी, क्योंकि परमाणु में जितने इलेक्ट्रॉन होते उतने ही प्रोटॉन होते। क्या है, जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने प्रोटॉन होंगे। इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है। इस बात को आप लोग जरूर ध्यान रखें। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह बी नंबर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तीन सौ अट्ठासी, किस अणु में बंध कोण अधिकतम होता है? A number C H four, B number H two O, C number B F four, D number C O two. किसमें सबसे अधिक होता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा C O two. C O two अणु में बंध कोण अधिकतम होता है, इसका बंधन कोण एक सौ अस्सी होता है। जैसे एच टू ओ का एक सौ पाँच होता बंधन कोण, सी एच फोर का एक सौ नौ बंधन कोण होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह डी नंबर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए तीन सौ नवासी, नाइन्टी टू एक्स दो सौ अड़तीस minus A plus two H E four तत्व ए में न्यूट्रॉनों की संख्या क्या है? तो क्वेश्चन यह है अपना। तो अब इसमें आप समझें कि इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी। एटॉमिक वेट बराबर जो फार्मूला होता है number of proton plus number of neutrons. तो दो सौ चौंतीस कितना दिया गया दोस्तों, दो सौ चौंतीस। तो इसकी जगह आंसर अगर हम देखना चाहें तो आंसर इसका दोस्तों करेक्ट आएगा सी नंबर, जो कि एक सौ चौवालीस है। बट इसको आप समझ लें, दो सौ चौंतीस अर्थात इसकी जगह क्या हो जाएगा नाइन्टी ए और ऊपर दो सौ चौंतीस। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसका टिक लगाएं सी नंबर एक सौ चौवालीस। अब समझे कि जो एटॉमिक वेट होता है, atomic weight equal to number of proton plus number of neutrons. दो सौ चौंतीस बराबर नब्बे प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो क्या बनेगा, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इधर निकल के आ जाए, दो सौ चौंतीस माइनस नब्बे जब करेंगे दोस्तों तो आंसर आ जाएगा एक सौ चौवालीस। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए तीन सौ नब्बे, फिर से देखिए दोस्तों, यूरेनियम का कौन सा आइसोटोप न्यूक्लियर रिएक्टर में होने वाली श्रृंखला प्रतिक्रिया को जारी रखने की क्षमता रखता है? A number U two three nine, U two three eight, U two three five, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को दोस्तों बताना है कि कौन सा होगा। हम ये बता देते हैं, सी नंबर होगा you to three five. Uranium का ये आइसोटोप है जो परमाणु रिएक्टर में होने वाली श्रृंखला अपक्रिया को जारी रखने की क्षमता रखता है। इसका आंसर मैंने आप को लोगों को दोस्तों बता दिया है, सी नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट है।
तीन सौ इक्यानवे, एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्याएँ समान नहीं हो सकती, यह नियम निम्न वैज्ञानिक से संबंधित है। A number Hund, B number Pauli, C number Faraday, D number Arrhenius. किससे संबंधित है? तो पाउली के अपवर्जक सिद्धांत, जिसको पाउली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल कहते हैं, के अनुसार एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्या समान नहीं हो सकती है। हुंड के नियम देखें, हुंड्स का रूल था के अनुसार इलेक्ट्रॉन एक कक्षा के सभी उपकक्षा में एक एक करके बढ़ता है, इसके बाद थोड़ा बनना शुरू होता है। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह बी नंबर हो जाएगा पाउली। तीन सौ बानवे, हीरा में कार्बन चार एक दूसरे से अनुबद्ध, A number tetrahedral, B number संरूपण, सी नंबर रेखी, डी नंबर प्लेनर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह हो जाएगा टेट्राहेड्रल। क्या हो जाएगा? टेट्राहेड्रल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरानवे देखिए, रबर के वल्केनाइजेशन की प्रक्रिया का किस वैज्ञानिक ने आविष्कार किया था? A number Charles Darwin, B number Dalton, C number Charles Goodyear और डी नंबर सीवी रमन। किसने किया था? तो यह किया था चार्ल्स गुडियर ने। रबर के वल्कनाइजेशन की प्रक्रिया का आविष्कार चार्ल्स गुडियर ने अठारह सौ उनतालीस में किया था, इसलिए इसका करेक्ट आंसर सी नंबर हो जाएगा। देखिए तीन सौ चौरानवे, थायोकॉल रबर क्या है? ए नंबर संश्लिष्ट रबर, बी नंबर प्राकृतिक रबर, डी नंबर पॉलीथीन और डी, ए, सी नंबर क्या है? पॉलीथीन और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। जो थायोकोल रबर संश्लिष्ट रबर है, इसका निर्माण one point two one into two dichloro ethane एवं सोडियम पॉलीसल्फाइड से होता है। इसका उपयोग रॉकेट ईंधन में ऑक्सीकारक पदार्थ के रूप में मिलाया जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ए नंबर संश्लिष्ट रबर। क्वेश्चन देखिए तीन सौ पंचानवे, निम्नलिखित में से किसमें वैद्युत संयोजन एवं सहसंयोजन बंद होते हैं? A number C H four, B number K C L, C number S O two, D number N A O H. तो इसका जो फार्मूला आ जाएगा, जो आंसर आ जाएगा वह हो जाएगा एन ए ओ एच। क्या हो जाएगा? एन ए ओ एच। इसको सोडियम ऑक्साइड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सोडियम ऑक्साइड भी इसको कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन सौ छियानवे देखिए, किस गैस से सड़े अंडे की गंध आती है? A number H two S से, बी नंबर एन ओ टू से और सी नंबर जो है एस ओ टू से और डी क्या दिया गया है दोस्तों? डी जो दिया गया है वह एन टू ओ दिया गया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एच टू एस। हाइड्रोजन या सल्फाइड से सड़े अंडे जैसी गंध आती है। इसका करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा।
तीन सौ सत्तानवे देखें, कैथोड किरणें हैं इलेक्ट्रॉनों की धारा, धनात्मक रूप से आवेशित कण की धारा, अनावेशित कणों की धारा या विद्युत चुम्बकीय तरंगें। क्या हैं? तो यह है इलेक्ट्रॉनों की धारा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन तीन सौ अट्ठानवे देखें, कार्बन का कौन सा अपरूप एक ठोस द्रव त्रिआयामी संरचना में होता है? ऑप्शन आप लोग देख पा रहे होंगे क्या है? A number graphite, B number fullerene, C number diamond और डी नंबर कार्बन ब्लैक। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डायमंड, या जिसे हीरा भी कहते हैं, कार्बन का वह अपरूप है जो ठोस द्रव दृढ़ भी होता और त्रिआयामी संरचना का होता है। इसका करेक्ट आंसर है ये सी नंबर। तीन सौ निन्यानवे देखिए क्वेश्चन, गांधी जी के द्वारा स्वतंत्रता के लिए संघर्ष के दौरान विरोध के प्रतीक के रूप में किस रसायन का प्रयोग किया गया था? A number sodium chloride, B number glucose, C number उर्वरक, डी नंबर औषधि। इन्होंने एक आंदोलन चलाया था जिसको सत्याग्रह भी कहते हैं या नमक तोड़ो आंदोलन भी कहते हैं। यह 1930 में चलाया गया था 12 मार्च को, और यह चला था 6 अप्रैल तक। इसमें गांधी जी ने दांडी यात्रा की थी 78 सदस्यों के साथ, और इन्होंने दांडी में जाकर नमक अपने हाथों में लेकर नमक कानून को तोड़ा था। और नमक का जो साइंटिफिक नेम होता है, केमिकल नेम होता है, वह होता सोडियम क्लोराइड, अर्थात ऑप्शन इसका सही है सो, ए नंबर सोडियम क्लोराइड, और इसका फार्मूला होता है NaCl। अगर उस दिन गांधी जी वह नमक कानून ना तोड़ते तो शायद हो सकता सबसे महंगा जो प्रोडक्ट है खाद्य में वह नमक ही होता। तो गांधी जी ने कौन सा तोड़ा था दांडी यात्रा के समय? नमक तोड़ो, नमक तोड़ने का जो कानून था उसको तोड़ा था, और नमक को ही क्या कहते हैं, सोडियम क्लोराइड, इंग्लिश में इसको साल्ट कहते हैं। इसका फार्मूला NaCl होता है। क्वेश्चन देखेंगे 400, किसी गैस के निश्चित द्रव्यमान का दो सौ तिहत्तर परम ताप पर आयतन 25 मिली है, यदि दाब स्थिर रखा जाए तो 546 परम ताप पर उसी गैस के द्रव्यमान का आयतन कितना हो जाएगा? ए नंबर 100 मिली, बी नंबर 50 मिली, सी नंबर 75 मिली और डी नंबर 200 मिली। तो आप सबसे पहले समझें क्या क्या दिया गया है। मान लीजिए टी वन कितना दिया गया, दो सौ तिहत्तर पहला टेम्परेचर, और दूसरा टेम्परेचर टी टू पाँच सौ छियालीस, और जो दिया गया आयतन अर्थात वॉल्यूम वह 25 एम एल दी गई है, ठीक है। और हमें we to ज्ञात करनी है, तो अर्थात वॉल्यूम दूसरी, तो we to बराबर जो हम सूत्र लगाएंगे वह हो जाएगा पाँच सौ छियालीस गुणा पच्चीस बटे दो सौ तिहत्तर, काट दोगे तो पचास एम एल दोस्तों आंसर आ जाएगा। अर्थात इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह बी नंबर हो जाएगा पचास मिली। दोस्तों यह सीरीज यहीं पर कंप्लीट होती है। उम्मीद है ये सीरीज आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके की ज़बरदस्त सीरीज आपको कंटिन्यू मिलती रहेंगी। आपको करना क्या है, इस सीरीज को अधिक से अधिक लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।